भगवान शिव देवों में महा देव है जिन को पंसंद करना बहुत आसान हैं वे अपने वक्तों से बहुत जल्ली पंसंद हो जाते हैं आज भगवान शिव इन राशियों पर महरवान हैं बस आप इन विधियों को करें और भगवान शिव की क्रवा प्राप्त करें शिव भोले नात हैं और सभी देवी देवताओं में सबसे जल्दी प्रसंद होकर अपने भक्तों को आशिरवात देते हैं शिव अनाधी पर अनंत हैं शिव के जन्म की कथा भी अजीव है किसी देवी देवता को जब पुरसन करना हो तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें क्या पसंद है और क्या नापसंद है। तो पाएंगे कि भगवान शिव को क्या चीजें अतिप्री हैं और किन चीजों को कभी विशिवलिंग पर नहीं चड़ाना चाहिए। आज मेश, करक और मीन राशी के लोगों के लिए मैं कुछ उपाएं बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने जीवन में सुख सम्रिद्धी और धनयोग का सैयोग बना सकते हैं और शिव जी की कृपा पराप्त कर सकते हैं। पहला है अभिशेक, शिवलिंग का अभिशेक यदि गंगा जल से किया जाए तो शिव जन्दी ही प्रसंद होंगे। अभिशेक में फिर आप दोद में चीनी मुला कर शिवलिंग का सिनान कराएं। भांग धतूरा, शिवलिंग पर भांग धतूरा चड़ाना भी शिव को प्रसंद करेगा और उत्तम दाई फल प्राप्त करवाएगा, काले तिल, शिवलिंग पर काले तिल भी चड़ाने चाहिए, काले तिल चड़ाने से पाप नश्ट होगे, या शिव को प्रसंद करने के ल इन राशियों को उत्तम फल भी मिलेगा बिल्वपत्र शिवराध्या में शिवलिंग पर बिल्वपत्र ये पत्ते जिसमें चंदन से ओम लिखकर चड़ाएं सांड को गुड़ खिलाएं इनके वहां नंदी जी है अता घर के पास किसी सांड को ढून कर गुड़ खिलाना शिव को बेहद प्रसंद करता है घर में चोटा सा पारद शिवलिंग अगर हो सके तो रख कर उसका अबशेक करें भस्म तिलप भगवान शिव को भस्मती प्रिय है अता शिवलिंग पर भस्म चड़ानी चाहिए और उसका तिलप भी करना चाहिए शिवलिंग पर तिरपुंड भगवान शिव की के रूप में पूजा करते समय त्रिपुन्ड बनाएं त्रिपुन्ड का आप भी तिलग करें त्रिपुन्ड का तिलग शिव को खुश करता है कि तो यह कुछ ऐसे उपाए हैं जो आप शिवुलिंग पर चढ़ा कर भगवान शिव को परसंद कर सकते हैं और सिर्फ यहीं नहीं अपने लिए उत्तम आरोगिवा संपदा भी प्राप्त करवा सकते हैं ऐसे ही वशित्र और रहसमई कहानियों के लिए हमारे नेक्स नेनल स्पेचल को सब्सक्राइब करें नेक्स नेनल स्पेचल से अभी शेक चौहान की रिपोट